अलीगर के थाना गांधी पार्क इलाखे के नगला मान सिंग में हुई महिला राखी की हत्या का खुलासाज पुलिस ने कर दिया है पुलिस के मतावित आरुपित पती ने अवज संबंधों के सक में उसकी निर्मम हत्या की थी जिसमें उसने हत्या वक्त अपनी पत्नी के नाकतान काटने की घटा को अंजाम दिया था दरसल मामला सहर के कानी पार्ट के छेतर के नगला मान सिंग का है मजदूरी करने वाले अकराबाद के सुहावली गाउं के सुरेश चंदर जाटो सहर में कमल सिंग के मकान में किराय पर रहते हैं अपना घर भी धदेशी मोन के पास फ्लॉट लेकर बनवा रहे हैं कई बार सामान की देखरे के लिए यही रुख भी जाते हैं उनकी चार में से तीसरे नंबर की बेटी करीब 19 वर्सिय राकी की साधी 4 दिसंबर 2017 को गौंडा इलाके के जाओ रफायत पुर के राजकुमार कुद्र अमर सिंग के साथ कुई थी दस दिन पहले राकी मा के लोटी थी दो दिन पूर्व राजकुमार उसे बुलाने आया बीते रवीवार साम राकी की मा रुख वती देवी अपनी छोटी बेटी संतो के साथ पती सुरेश चंद को फ्लाट पर ठाना देने चली गई इस वीच अचानक मौसम थराब हो गया और मा बेटी ही फ्लाट में ही रुख गई घर में सिर्फ राजकुमार वा राकी ही बचे सोंबार सुबह रुख वती वा संतो घर लोटी तो राकी का सौ कम्रे में रक्स करनगी तवस्था में पड़ा मिला यह देकर दोरो की चीक नि यह तीन दिन पाले गाधी पार्क में एक महिला की बाड़ी घर में मिली थी जिसमें उसकी डेथ होई थी और उसके नाक कान कटे थे बीवेचना में गाधी पार्क पुलिस ने इसके उसको वर्काउट किया इसमें उसके पती ने उसकी हत्या कर दी थी हत्या करके कैची से उ उसको नियाले के सामने पेश किया जा रहा है अब इसने बताया कि इसकी पत्नी इसकी पत्नी पेवाइद संबंदों का सक्ता इसलिए उसने उसके हत्या कर दी थी नाक और कान इसलिए काटा क्योंकि वो अपने साथ ले जाना चाहता था